बिहार में एक नेता बचे रह गए थे तैर नहीं हो पा रहा था कि किस तरफ जाएंगे नाम मुकेश सहनी तो अब उनकी डील फाइनल हो गई है लालूर प्रसाद यादो के साथ तो आगर ये डील क्या है किन सीटों से लड़ सकते हैं मुकेश सहनी या उनके साथी लोग ये आज आपको पताएंगे साथी आपको पताएंगे कि पप्पु यादो जिरों ने कल नॉमिनेशन तो कर दिया मगर कॉंग्रेस की तरफ से लालो प्रसाद यादो की तरफ से जिस तरह की बयान जिस तरह की दबाव आ रहा है तो क्या ऐसे यहीं पप्पु यादो नमांकन अपना वापस भी ले सकते हैं इसके बारे में चर्चा करेंगे साथी बिहार में एक होट सीट बनी हुई है सारन लोकसभा जहां से लालो प्रसाद यादो की विटिया रोणी आचार सिंगापुर से लोटकर चुनाओ लड़ रही हैं सामने हैं बीजेपी के राजी प्रताब रोडी और लगाता रोणी अचार बीजेपी रेताओं के निशाने पर है तो वहाँ पर क्या कुछ समीकरन बन रहा है क्या को चल रहा है वो आपको बताएंगे और बातचीत करने के लिए हमारे साथ रोज के तरह होंगे हमारे वरिश चाहती पंकर जी पंकर जी बहुत स्वागत है आपका बहुत बहुत धन्यवाद थैंक यू थैंक यू आज मुके सहनी भी बोल रहे हैंगे मुझे लगता है लालो परसाद यादो को क्या आखिरकार उनकी डील जैसा कि आपने बताया है फाइनल हो गई है तो क्या हुआ है इस डील में क्या उनको एकी सीट मिलने वाली है खुद कि जो निशात समाज है उसका कई सीटों पर अच्छा प्रभाव है और ये बात मुके सहनी कई दिनों से ऐसा बोलते रहे हैं सवाल ये उता है कि मुके सहनी इंडिये में भी जगह चाते थे इंडिये में वो बड़े नेताओं से संपर्क में थे दिल्ली में आकर के रुके ह हुए भी थे जब सीटों के बटवारे की बात हो रही थी और यहां तक वो कह रहे थे कि उनकी राजनीतिक हैसियत कोई लोजपा राम बिलास से कम नहीं मतलब चिराग पासवान से कम नहीं है तो अगर चिराग पासवान को पास सीटे दी जा सकती है तो उनको क्यों नहीं दी जा सकती क्योंकि उनके हाथ में सीधा 10% वोट है इसका दावा वो करते रहें सवाल ये उठता है कि इसका आधार क्या है तो हम आपको बता दें कि इसका आधार ये है कि बोचहां में चुना हुआ और जिस तरीके से बीजेपी की हालत हुई साथ ही साथ जब पी कभी जीतती नहीं थी उसके बाद आप देखिए कि कई जगे पर इन्होंने आरजेडी का साथ दिया जैसे अनन सिंग की जीत हुई तो कहा जाता है कि ये भी वोट दिलाने में वहां कामियाब हुए थे गोपाल गंज में जो हार हुई थी महागटवंदन की तो उसकी ब सामियाब नहीं हो पाए थे खगड़िया से खुद हार गए थे आप अगर मधुबनी की बात करें वो भी हार गए थे मुझफर पूर भी हार गए थे ऐसे में सवाल उठता है कि जब ये खुद चुनाओं हार जाते हैं उसके बाद जो अपनी ये राजनीतिक हैसियत बता र हैं कि हम थोड़े थोड़े परसेंटेस को भी आड़ कर पाते हैं तो वो कुछ सीटों पर जीत और हार का कारण बन सकता है क्योंकि आप उत्तर प्रदेश में आप ओम प्रकास राजबर से इसकी तुलना कर सकते हैं ओम प्रकास राजबर जब बीजेपी में आ जाते हैं तो कई सारी सीटे जीत में तबदील हो जाती है वही जब वो समाजवादी पाटी में चले जाते हैं तो समाजवादी पाटी की हार जीत में तबदील हो जाती है लेकिन ओम प्रकास राजबर अकेले कुछ कर पाने की हैसियत नहीं रखते हैं ऐसे में सवाल उठता है कि आखिरकार मुके साहनी जो की पिछले दिनों एक यातरा पर निकले हुए थे और निशा समाज को हाथ में गंगा जल रखवा करके कसम खिला रहे थे कि आप कसम खाये कि जब तक निशा समाज को सिडुल कास्ट केटेगरी में नहीं इंकलूड किया जाएगा तब तक हम उस दल को उस पार्टी को वोट नहीं देंगे मुझे लगता है कि ये एक इतनी बड़ी बात है ये महागटवंदन के तरफ से लालू प्रसाथ के तरफ से वो बुलवा देंगे कि देखिए ऐसा है अगर महागटवंदन की सरकार बनती है मेरा मतलब है इंडिया एलाइंस की सरकार बनती है तो उनको include किया जा सकता है वैसे politically ये counterproductive भी हो सकता है मैं आपको बता दूँ क्योंकि बाकी दलित समाच के लोग क्या इसको बड़ी आसानी से लेंगे ये देखना बड़ा दिल्चस्प होगा क्योंकि दलित समाच को लग सकता है कि हमारा जो percentage है reservation का उसमें अगर इनको गुसाया गया तो फिर और संख्या बढ़ेगी और इससे हमारा नुकसान होगा लेकिन मुके साहनी के लोग हमेशा ये कहते रहें कि जब तक कोई party इस बारे में बात नहीं करेगी तो हम अपने लोगों के बीच में क्या मुझ दिखाने जाएंगे और इसलिए कहा जा रहा है कि शायद लालू प्रसाद बाहर आएंगे और इतना भी कह सकते हैं कि हम इस पर विचार कर सकते हैं अब आप पूछेंगे कि क्या बात हुई मुद्दे की बात हुई तो कहा ये जा रहा है कि ये तीन सीटों के मांग कर रहा है तीन सीट में एक वैशाली है एक मुझफरपूर है एक जहन्जारपूर है और अगर इन में से कोई एक आप नहीं देते हैं तो मोतिहरी दे दीजिए लेकिन मुझे लगता है कि वैशाली इनको दिया जाएगा कि नहीं दिया जाएगा इसमें तो एक बड़ा सवाल है जह तक मुझफ़रपुर का सवाल है तो मुझफ़रपुर अल्रेडी कॉंग्रेस को दिया जा चुका है और वहाँ से आजय निशाद ने पार्टी की सरदस्टता लिये है तो लगबग आप मालीजे ये तैय है कि आजय निशाद ही कॉंग्रेस पार्टी के उम्मेदवार हूँ अब आजाएगे कि जहन्जारपुर का क्या होगा तो जहन्जारपुर इनको दिया जा सकता है मोतिहारी पे अभी किसी का डिकलरेशन नहीं हुआ है रादा मोहन सिंग उम्मेदवार है तो इनको दिया जा सकता है अब सवाल उड़ता है कि क्या दो से जादा भी सीटें दी जा सकती है क्योंकि अगर आप R.J.D. के लोगों से बात करें तो वो कहते हैं कि हम एक सीट देंगे बहुत होगा तो दो देंगे अगर आप इन से बात करें तो ये कहते हैं हमारी तीन सीटों पर बात बन गई है तो हम पूछते हैं क्या हम अपचारिक तौर पर इसको कहें कि वी आईपी पार्टी के अम्मुक ने ऐसा ऐसा कहा है तो वो कहते हैं देखिये अभी कुछ मत कहिये जब तक आपचारिक तोर पर announcement ना हो जाए हम आपको आपचारिक तोर पर ऐसी कोई बात कहने सकते इसका मतलब है कि कहीं न कहीं एक से तीन के बीच में मामला फसा हुआ है वो दो भी हो सकता है वो एक भी हो सकता है लेकिन कल की जो मुलाकात है उसे एक बात तो तैमानी जा रही है कि मुकेश साहनी मा गटवंदन का हिस्सा बनने जा रहे है और चारिक एनॉंसमेंट बाकी है जहां तक RJD का सवाल है तो RJD में भी दो धड़ा है एक धड़ा कहता है कि इनको लेने का कोई फायदा नहीं है पर लालू प्रसाद है जिनके पास बहुत सारी सीट है जब से जेडियू बाहर निकली है अब आप देखिए कि उनके पास 26 सीट है तो खुद लड़ने के लिए 26 में से वो तीन दे दे, दो दे दे, एक दे दे वो क्या करेंगे ये फैसला तो लालू प्रसाद खुद करेंगे क्योंकि पार्टी ने अपचारिक तोर पर उनको अधिकरित कर दिया और लालू प्रसाद से उनकी मुलाकात होना तेजस्वी यादब से उनकी मुलाकात होना और उसके बाद कुछ ऐसी सीटों पर इनकी दावेदारी करना ये बड़ा दिल्चस्प है अब बैसाली के बाद करिये तो बैसाली में कभी मुन्ना सुकला को ले करके चर्चा हो रही थी अब कहा जा रहा है कि चुकी 2014 में जब नितीश कुमार सबसे अलग चुनाव लड़ा रहते हैं लोग सबार वो ना तो लालू प्रसाद के साथ थे और ना एंडिये में थे क्योंकि नरिंद मोदी को नेता गोसित किया गया था और इस बज़े से एंडिये सरकार तूट गई थ उस समय नितीश कुमार ने एक साहनी उमिद्वार को वैशाली में खड़ा किया था अब उनको तक्रीबन दो लाख वोट आ गये थे तो आप समझे कि वैशाली में भी साहनी समाज की संख्यां अच्छी है मोतिहरी में अच्छी है जंजारपूर में अच्छी है उसके बाद बालमिकी नगर में अच्छी है तो दर्भंगा में अच्छी है मुझफरपूर में अच्छी है ऐसे में सवाल उठता है खगड़िया में अच्छी है पर दिक्कत मुके सानी के साथ यह है कि एंडिये से रिजेक्ट हो चुक है तो मुके सानी के पास बहुत सारे विकल्प न और उसे हिसाब से टिकेट बाटते हैं ये देखना दिल्चस्प होगा इसलिए मामला कहीं ना कहीं एक से लेकर के तीन तक जूल रहा है और चारिक तोर पर जो भी एनाउंसमेंट होगा वो पता चल जाएगा पर ये कहा जा सकता है कि मुकेशानी लगातार इस बात को लेकर के प्रयासरत थे कि इस चुनाओं में प्रासंगिक्ता कायम रखने के लिए एंडिये ने अगर रिजेक्ट कर भी दिया है तो वो महागटवंदन का हिसा बन जाए और महागटवंदन में उनकी वज़े से एंडिये कुछ सीटे हारती है तो आगे से एंडिये उनको बहुत मुकेसानी लगे हुए हो गया पंकर जी मंगर कॉंग्रेश के जो प्रदेश अखलेश प्रसाद उनका बयान आया है कि निर्दली अगर आप महागटवंदन में शामिल है तो निर्दली लड़ने की किसी को छूट नहीं दिया सकती है और नामांकन वापस लेने की बात भी कही जा रही है दबाओ बनाए जा रहा है लालो प्रसाद यादो लगातार दबाओ बनाई रहे हैं तेजस्वी प्रसाद तेजस्वी आदो घूम भी आए जाकर पूर्णिया अपने बीमा भारती है प्रत्याशी है उनके लिए प्रशार भी कराए तो नामांकन के बास से भी लगातार दबाओ और वो दोनों तरह की बातें विचारा धीन है इसको समझना बहुत जरूरी है और इसको समझना इसलिए भी जरूरी है क्यूंकि एक चीस तो सच है वो सच ये है कि आरजेडी और कॉंग्रेस का गटबंदा इस बात से इंकार किया नहीं जा सकता है दूसरा सच ये है कि पप अभी भी कॉंग्रेस के नाम का गाना गा रहे हैं वो कॉंग्रेस के सिर्ष नेत्रित को गाली नहीं दे रहे हैं इस बात को समझे और गाली क्यूं नहीं दे रहे हैं इसमें वो अपना पॉलिटिकल फाइदा और नुकसान समझते हैं आर जेडी के लिए दर्द है आर जेड प्रशाद को पिता तुल्य मान रहे हैं लेकिन उनका दर्द कई बार बाहर आ जाता और वह बेटर समझ रहे हैं कि आरजेडी ही उनके राह में रोड़ा है वह यहां तक कह चुके हैं कि अगर आप लड़ाना ही चाहते हैं तो आप क्यों नहीं हमें आरजेडी का ही सिम्बल दे दिजी हम पूरणिया से आरजेडी के ही सिंबल पर चुना विल्ड लेकिन हम लड़ेंगे पूर्णिया से पर अब आप आईए प्रदेश अध्यक्ष अखलेश प्रसाद सिंग की बात सुने अखलेश प्रसाद सिंग और लालू प्रसाद की क्या केमिस्ट्री है वो आप इस बात से ही समझ सकते हैं कि जो लालू प्रसाद सोचते हैं वही अखलेज सिंग सोचते भी हैं बोलते भी हैं और करते भी हैं इस बात को समझ ली जैसे लालू प्रसाद पपुई अदब और कनया के बिरोध में हैं तो अखलेज सिंग उनके बिरोध में हैं ही नहीं उसके लिए सारा काम भी कर रहे हैं और उस तरह का सारा एक्शन भी कर जिससे साब प्रतीत होता है कि अखलेज सिंग क्या सोच रहा है और क्या करने जा रहा है अब सवाल उठता है कि अखलेज सिंग दिली से पट्टा पहुंसते हैं और पट्टा पहुंसते ही वो किस तरह का बयान देते हैं वो कहते हैं कि कॉंग्रेस के इतने बड़े नेता थे निखिल बावू नेता हैं लेकिन औरंगाबाद से लालू प्रसाद ने आरजेडी को टिकेट दे दिया तो निखिल बावू इंडिपेंडेंट तो खड़े नहीं हो गए पार्टी का शिर्ष नित्रित तो कभी भी इस बात की आजादी नहीं देता है कि अगर आपको पार्टी टिकेट नहीं दिया तो आप इंडिपेंडेंट चुनाव लड़ लीजिए और उसके बाद पार्टी का नाम लीजिए पार्टी का सिर्ष नित्रि तो ऐसे लोगों के साथ कदापी खड़ा नहीं होगा और खड़ा नहीं है यही बात सकील आमत खां कहते हैं सवाल यह उठता है कि यह कॉंग्रेस के प्रदे सध्यक्ष कह रहे हैं यह कॉंग्रेस के दूसरे बड़े नेता सकील आमत खां कह रहे है अब ऐसे में पपू यादब क्या करेंगा पपू यादब बहुत जोर से कह रहे हैं कि मैं पूर्णिया नहीं छोड़ूगा पूर्णिया मेरी मा है लेकिन दूसरी तरफ ये भी कह रहे हैं कि अब उनका लास जो है वो कॉंग्रेस के जंडे में ही दफन होगा ये बात भी कह अरे भाया तो अगर कॉंग्रेस का शिर्ष नितरी तो लालू प्रसात के दबाव में इस तरीके से हैं तो आपको अगर कॉंग्रेस से बेदखल कर देगा तो फिर कॉंग्रेस के जंडे में कैसे आपका लास दफन होगा और पूर्णिया आपकी मां भी है आप ये भी कह रह कि Congress का शिर्ष नेतरित को कहे कि ठीक है तुम छोड़ दो इसके बादे तुम्हें ये दिया जा सकता है समझ लीजिए नहीं तो दूसरी बात क्या है दूसरा मतलब यह है कि वो Congress का नाम इसलिए जप रहे हैं क्योंकि वो समझ रहे हैं कि मुसल्मान बोट की संख्यां बहुत जादा है वो अगर कॉंग्रेस से बैर करेंगे तो इसका नुकसान हो जाएगा क्योंकि राहूल गांधी की भारत जोड़ो निया यातरा वहां भी पहुंची थी और अब मुसल्मान किस तरीके से कॉंग्रेस के प्रती उमीद भरी निगा जाहों से देखने लगे हैं यह सर्व भी दिख्थ है यह करनाचक में भी दिखा तेलांगाना में alternatives के लोकल बड़ी चुनाओं में भी दिखा आपने देखा निकाई चुनाओं में भी ये सार्व जनी हुआ अब ऐसे में सवाल उठता है कि अखिरकार पपू क्या करें ये तो पपू पे निर्भर करता है क्योंकि उनकी बातों के कई माइन है वो कॉंग्रेस का रागलाप रहें उसमें उनको अपना बोट ये कहते हैं कि आप तो पूर्णिया मेरी मा है पूर्णिया ने मुझे अपना लिया पूर्णिया में ही मरूंगा और साथी साथ कहते हैं कॉंग्रेस के जंडे में ही लिपता रहूंगा तो आखिरकार वो जो कहना चाहरे हैं उसके कई माइन है पर दूसरी तरफ आप देख रखता है इस बात को आप समझें क्योंकि आर्जेडी सुप्रीमों पपुयादब को मदेपूरा ही तो लाना चाहते थे मदेपूरा से ही चुनाव लड़ाना चाहते थे लेकिन पपुयादब माने नहीं वो अगले दिन दिल्ली चले गए कॉंग्रेस की सदस्यता लेली और उसके बाद वो पूर्णिया से चुनाव लड़ेंगे ये डिकलेर कर दिया और एक साल से वो मेहनत कर रहे है को लगता है कि लालु प्रसाद मधेपुरा वुला करकर के उनको हराना चाहते है और उनको पॉलिटी कली फिनिश करना जाओं उनकी राजनितिक है कर दे BACK और दरसल पॉलिटीकल फिनिस का मतलब यह है कि पपू यादब पोटेंशिली थ्रेट आगे हो सकते हैं इसलिए कि उन्हें इनको खतम ही कर दिया जाए कोशी और सिमान चल जो कि पपू यादब एक बड़े नेता के तोर पर जाने जाते हैं उनकी एक पकड़ है जीते आ रहे हैं वो अलग बार पर कि उनकी एक धाक है एक छबी है लोग उनको जानते हैं ऐसे में सवाल उठता कि पपू यादब को लग रहा है कि मदेपूरा बुला करके मेरे खिलाब साजी स्रची जा रहे हैं लेकिन अभी तक RJD की तरफ से मदेपूरा का सीट डिकलेर नहीं किया है इसका मतलब क्या समझ सवाल यह उठता है इसलिए यह ऐसा एंगल फसा हुआ है आप देखें तो साब समझ में आता है कि पहले दो से चार तारीक तक के लिए नमांकन एक्स्टेंड करना इसका मतलब साब था कि कॉंग्रेस का सिट्स नेत्रित कह रहा था मैं बात कर रहा हूं अभी थम्ये तो इन देशिकाई कह रही है कि यह कॉंग्रेस का सिट्स नेत्रित आजादी नहीं देता है उधार आरजेडी मधेपूरा से किसी उम्मिदवार को नहीं उतार रही है क्योंकि मधेपूरा से उतरने वाले कई उमिदवार तैयार खड़े हैं उसमें से वो प्रॉफेसर चंशेकर भ गाली दिया घूमते थे जब सिच्छा मंत्री थे तो सिच्छा विभाग के लिए उन्होंने क्या कुछ किया नहीं किया वो तो कोई जानता नहीं है लेकिन वो रामचरितमानस को गाली दे रहे थे यह भी आपने सुना वह भी लाइन में खड़े हैं आनंद मंडल भी लाइ इसको अभी तक लालू प्रसाद ने घोशित क्यों नहीं किया किस तरह कि आपती है तो क्या मदेपूरा क्या सुपॉल क्या कोई इस तरह की बात चल रही है क्योंकि एक बात मत बूलिएगा सुना कल पपु यादम नहीं कहा कि नामंकन से पहले आर्जेडी के एकनेता का फो आप लड़ने की आजादी नहीं देता है मतलब कुछ ना कुछ एक कोशिस तो हो रहे वहां जाते है वहां जाते हैं उनको ये करना है अंतिम निर्णा क्या होगा यह मुझे लगता है नमांकन की जो आखरी तारीक वापसी की होगे उस दिन तय हो जाएगे कि लाल की पपू यादो क्या करने वाले हैं एक और होट सीट पर चलते हैं वो है सार अनलोक सभा जहां से रोणी आचार लालो प्रसाद ने इसे बिहार प्राइड की लडाई बता दिया था और कहा था कि जनता को सिंगापूर की बहू और बिहारी प्राइड में किसी एक को चुनना है समराच चौधरी भी तंजिकस चुके हैं एक तो बड़ा वीडियो बारेल हुआ था उनका और उन्हें ये भी कहा थे कि लालू जी ने दो बेटे और दो बेटियों को तो चुनाओ मैदान में उतार दिया है उसको और जो हाच चुनाओ जला उसको लेकर आपका क्या आख लेने देखिया आप देख रहा हैं पिछले कुछ दिनों से परिवारवाद बिहार में किस तरीके से मुद्दा बनाऊ जी इसमें तो कोई शक नहीं है लेकिन कल जमुई जब प्रदान मंत्री पहुंचे तो उन्होंने परिवारवाद पर कुछ नहीं बोला क्योंकि जमुई में जो प्रत्यासिक खड़े थे वो राम बिलास पासवान के दामाद हैं दिवंगत नेता राम बिलास पासवान और साथी साथ चिराग पासवान के बहन हुई भी तो साइड ये बूलना जो है वो मुझे नहीं लगता है कि बीजेपी के लिए सहज भरी इस्थिति पर उसके बाद उसके वीडियो क्लिप कटते हैं वहां लोकल वाइरल होते हैं और आप इस बात को समझ रहे हैं अब आप आजाईए सारन में सारन में जब र तरीके से अकरामक हुई जहां तक रोईनी आचारे का सवाल है तो रोईनी आचारे ट्वीटर पे लंबे समय से एक्स पर वो एक्टिव रही हैं वो लगातार कुछ ना कुछ पोस्ट करती नहीं हैं उनका नाम तब भी आया उन्होंने जब अपने पिता को किड्नी दिये औ और उसके बाद उनको लेकर के बहुत तरह की बाते होने लगी कि ऐसी बेटी भगवान सब को दे और ये बात एंडिये के घटक दल भी बोल चुके हैं अभी कुछ दिन पहले आश्रोक चौदरी भी बोल चुके हैं लेकिन इस सब के बावजूद क्या वो राजी प्रतापर लालू प्रसाद से जरूर आ रहे हैं लेकिन राजी प्रतापरूडी राबडी देवी से भी नहीं हा रहे हैं लालू प्रसाद के किसी रिष्टेदार से नहीं हा रहे हैं राजी प्रतापरूडी ऐसे में लालू प्रसाद की बेटी क्या उन्हें हरा पाएंगी ये बड़ा सवाल क्यूंकि आप दोनों के प्रोफाइल को देखें देखें राजीप प्रताप रूडी पिछली वार भी लालू प्रसाद के समधी चंद्रिका राई को हराए उससे पहले राबडी देवी को हराए अब सवाल ये उठता है कि आरजेडी कैंप में आप बात करें तो आरजे और वो चार-चार बार सांसद रहे हैं आप ये जान लीजिए सवाल ये उटता है कि चार बार जीते हैं राजी प्रताप रूडी और लालु प्रसाद भी चार बार जीते हैं तो रिकॉर्ड राजी प्रताप रूडी के भी नाम है और रिकॉर्ड लालु प्रसाद के भी नाम या उनको हरा करके रोईनी आचारिया तोड़ेंगे क्योंकि रोईनी आचारिया लालू प्रसाद की बेटी है उन्होंने अपनी किड्नी डोनेट की है सिंगापुर में एक बैंक में MD है उन्होंने बड़ी अच्छी पढ़ाई की है अमेरिका में रही हैं सिंगापूर में रही हैं उनके तीन बच्चे हैं उनका educational background बहुत अच्छा है और kidney देने के बाद एक समाज में उनकी प्रतिष्ठा बढ़ी है कि एक बेटी ऐसी भी है जो अपने बाप के लिए शादी सुधा बेटी वो अपने पिता के लिए kidney भी डोन minister लेकिन राजी प्रताप रुडी तो बाजपही cabinet में minister यह बड़े नेता उस समय से थे अच्छे वक्ता हैं प्रकर वक्ता हैं बढ़ियां बोलते हैं और और पाइलेट भी है कमर्सियल पाइलेट भी है अक्सार उनके फोटो वीडियो आते रहके हैं पंजाब में उनकी चं संग में उन्होंने नेतागिरी की है हिंदी अंग्रेजी दोनों अच्छा बोलना जानते हैं सोफिस्टिकेटेड हैं बहुत सारी बात है तो क्या अब सवाल यह उठता है कि यह जो दो बड़े पर्सनालिटी का क्लैस है वहां उसमें कौन आगे बढ़ता है यह तो देखना द लेकिन प्रो मोधी भी इंकम्बेंसी हो सकता है क्योंकि अगर मोधी को कोई तीसरी बार पीम बनाना चाह रहे हैं तो निश्चित तोर पर बहुत सारी बातें पीछे चली जाएंगे तो इसलिए आप देख रहे होंगे कि सारन को लेकर के बिहार में चर्चा बहुत है पूर लालू प्रसाद की बेटी मैदान में उत्रे और दूसरे जो उम्मिदवार खड़े हैं वो पूर्व मंत्री हैं वो भी लोग प्रियानेता है ऐसे में सवाल उठता है कि वहां पर क्या होगा ये देखना दिल्चस्प होगा इसलिए सारन भी हाई प्रोफाइल सीट बन चु क्योंकि इस बात को भी आप इंकार नहीं कर सकते कि बिहार में बड़ा तपका एंटी यादव गोल बंदी करके वोट करता है उसमें आती पिछडा समाज आता है और यही वज़य है कि पिछली वार 40 में से 49 सीटें एंडिये जीतने में सफल रही पर क्या इस बार भी ऐसा हो सवाल यह उठता हर चुनाओं अपने आप में अलग होता है तो उसलिए आज से आप देखें तो आप पाएंगे लेकिन यह हाई प्रफाइल सीट इसलिए बन चुका है क्योंकि एक तरफ राजी प्रतापरूड ही जो की पाइलेट हैं इंडिगो का विमान उड़ाते हैं ए 40 साल की माइला हैं जो कि लालु प्रसाद की सुपुत्री है तो ऐसे में सवाल उठता है कि यह जो लड़ाई है वो दिल्चस्प होती है और जो भी फील्ड पर जनता सोचती है वो भी बहुत जल्द आपको हमारे चैनल पर देखने को मिलेगा बागी बिहार में जो कुछ अ सीटे मिल सकती हैं फाइनली कितनी मिलती है यह देखने वाला होगा पप्पु या दो नामांकन वापस लेते हैं कि नहीं यह चर्चा हमने कि अभी तो नामांकन वापस ही जब होगी उसी दिन तरह होगा बाकि जो हॉट सीट से हमके बारे लगातार जानकारी आपको दही र रहेंगे आप देखते रहे हैं टीवी ना इंडेस्टर शुक्रिया